शरीफा एक बहुत ही स्वादिष्ट और मीठा फल है। ये फल बहुत ही ठंडा होता है। इसमें अधिक मात्रा में औषधीय गुण विद्यमान होते हैं। शरीफा में विटामिन सी अधिक मात्रा में और सोडियम और पोटेशियम सीमित मात्रा में पाया जाता है। ये फल अगस्त से नवंबर के बीच आना शुरू हो जाता है। शरीफा को सीताफल नाम से भी जाना जाता है। शरीफा एक ऐसा फल है जिसको खाने से आप कई बीमारियों से बच जाएंगे। ये गुणों से भरपूर होता है। आइए जानते हैं शरीफा खाने से होने वाले फायदों के बारे में। अगर आप सोचते हैं कि आपका वजन कम है जिसके कारण कई उपायों को आजमा चुके हैं, लेकिन आपको उतना फायदा नहीं मिला जितना आप चाहते हैं, तो एक बार शरीफा ट्राई करें। इसे अपनी डाइट में शामिल करें। इससे आप मनचाहा फिगर पा सकते हैं। अगर आपके बाल झड़ गए हैं जिसके लिए आपने न जाने क्या क्या उपाय किए हैं, तो इस बार सीताफल ट्राई करें। इसके लिए शरीफा के बीज को बकरी के दूध के साथ पीसकर पेस्ट बना लें और इसे अपने सिर पर लगाएं। ऐसा करने से आपके बाल जल्द ही निकल आएंगे, साथ ही आपका दिमाग भी ठंडा रहेगा। अगर आप मानसिक रूप से परेशान रहते हैं तो सीताफल आपके लिए काफी फायदेमंद साबित हो सकता है। इसके लिए अपनी डाइट में इसे शामिल करें। इसे खाने से आपको शीतलता मिलेगी। सीताफल यानी कि शरीफा में अधिक मात्रा में विटामिन ए होता है जो आपकी त्वचा को स्वस्थ रखने में मददगार होता है। साथ ही यह त्वचा पर आने वाले एजिंग के निशानों से भी बचाता, आपकी स्किन को बचाता है। शरीफा में अधिक मात्रा में विटामिन ए पाया जाता है जो आपके बालों, आंखों और त्वचा के लिए काफी फायदेमंद है। अगर आपको शुगर की समस्या है तो आप जरूर सीताफल का सेवन करें, क्योंकि इसमें शुगर को सोखने जैसे गुण होते हैं, जिससे ये आपके शरीर में शुगर के स्तर को कंट्रोल में रखता है। अगर आपको एनीमिया की शिकायत है तो आप जरूर अपनी डाइट में इसे शामिल करें। इसे खाने से आपके शरीर में हुई खून की कमी को पूरा करता है। शरीफा आपके इम्यूनिटी सिस्टम की क्षमता को बढ़ाने में सहायक है, क्योंकि इसमें अधिक मात्रा में प्राकृतिक एंटीऑक्सीडेंट विटामिन पाया जाता है, जिससे ये बीमारियों से लड़ने में आपकी मदद करता है। अगर आप डायरिया जैसी बीमारी से पीड़ित हैं तो इसमें आप सीताफल का सेवन करें। इसके लिए कच्चा सीताफल को काट कर सुखा लें और इसे पीसकर आप खाएं। इससे आपकी डायरिया की समस्या सही हो जाएगी। शरीफा खाने से आपकी आंखों की रोशनी बढ़ेगी, क्योंकि इसमें अधिक मात्रा में विटामिन सी और रिबोफ्लाविन पाया जाता है। इससे नंबर के चश्मे को आप खुद से बड़ी आसानी से दूर रख सकते हैं। शरीफा में सोडियम और पोटेशियम संतुलित मात्रा में होते हैं, जिससे खून का बहाव यानी ब्लड प्रेशर में अचानक होने वाले बदलाव नियंत्रित हो जाते हैं, जिससे आपका दिल मजबूत बना रहता है। इसे खाने।
से आपको घबराहट भी नहीं होती है। अगर आपके दांतों और मसूड़ों में दर्द रहता है तो सीताफल का इस्तेमाल करें, इससे आपको काफी लाभ मिलेगा। ये खबर रिसर्च के दावे पर है। आप अपने आप को स्वस्थ रखने के लिए आप अपना खुद का निर्णय लें। इस तरह की ज्यादा जानकारी लेने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर।